आज हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं डेली करेंट अफेर्स का हम लोग हिंदी में 16 नवंबर 2022 का तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं जो कोश्चन दिये थे लास्ट वीडियो में उसके लास्ट में हम लोग डेली एक कोश्चन देते हैं तो कल का कोश्चन था निमलिखित में से किस उद्देश के लिए राजा मानर समीती का गठन किया गया था इसका उप्षन है आद्योगिक लाईसेंसिंग B.A. प्रत्यक्ष कर C.A. केंदरे राजकोशिये सम्भन D.A. अप्रत्यक्ष कर तो राजा मानर समीती जो था वा, 1979 में या समीती का गठन किया गया था, उस समय तमिलनाडू सरकार के दोरा या गठन किया गया था, जिसके चेर्मेन थे, डॉक्टर पी के राजा मानर या इसके क्या चेर्मेन थे, और उस समय जो था, तमिलनाडू सरकार में जो पार्टी का स और यहां जो राजामानर समीतिय वा गठन किया गया था केंद्रे राज, राजकोशिय संबंध के लिए तो इसका सही उत्तर हो जाएगा option number C, केंद्रे राज, राजकोशिय संबंध के लिए जो है राजमानर, राजामानर समीतिय का गठन किया गया था अगला हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं राष्ट्रिय करेंट अफेर्स के द्वारा यानि की नेशनल करेंट अफेर्स का जो नियूज है उसको हम लोग डिसकस करेंगे इसमें पहला जो है देश का यानि भारत का पहला multi-model logistic park का जो निर्मान किया जाएगा वा चेन्नई में इसका निर्मान किया जाएगा और यह जो निर्मान करने वाला जो company है उसका नाम है Reliance Industry तो Reliance Industry जो है वा देश का पहला multi-model logistic park का जो निर्मान करने वाला है वाज चेन्नेई में इसका निर्मान करने वाला है अगला जो है भारत और फिनलेंड के बीच जो दोनों देशों के बीच digital साजयधारी में सहयोग करने के लिए जो है दोनों के बीच समझाता हुआ है या जो सहयोग है यानि भविस्य में ICT के सम्बन्द में जो सहयोग करना होगा mobile technology के बीच में जो सम्बन्द होगा या digital सिक्षा के बीच में साजयधारी करने के लिए दोनों देश यानि भारत और फिनलेंड के बीच या समझाता किया गया है अगला जो है ठोक मुल्ल सूचकांक मुद्रास्पिती जो है अक्टूवर मन्थ में 8.39% पर आ गया है और एह 18 महिनों में पहली बार है जब एह मुद्रास्पिती जो दरहवा दोहरे अंकोख से नीचे आई है पिछले बार यहां आई थी पार्च 2021 में अगला जो है ERA के अनुसार Reliance Geo जो है देश का सबसे मजबूत टेलीकॉम ब्रांड बन गया है एह जो है Airtail और Vodafone आईडिया को पीछे छोड़कर Reliance Geo जो है देश का सबसे मजबूत दूर संचार ब्रांड चुना गया है अगला जो है वांगला महोत्सो यह जो Organize किया जा रहा है मेघाले में Organize किया जा रहा है और यह जो महोत्सो है गारो जो परजाती है मेघाले का उसका सबसे लोगप्रिये तेहारों में से एक है और यह जो वांगला महोत्सो है यह फसल उत्सो है यह क्या है फसल उत्सो है और जो वांगला महोत्सो है उसका सुरुवात जो है वह सर्दिये की सुरुवात को यह दर्साती है अगला जो है दिल्ली के प्रगती मैदान में जो है एक तालिसमा भारत अंताराष्ट्रिये वियापार मेला का उद्गाटन हुआ है जिसमें की इसका जो मुख थीम है एक तालिसमा भारत अंताराष्ट्रिये वियापार मेला का वा वोकल फोर लोकल या जो है इसका थीम है एक बारत अंतराष्ट्रिये वियापार मेला का अगला जो है अंतराष्ट्रिये समाचार के बारे में हम लोग देखेंगे तो इसमें जो पहला है जो इंडोनेशिया के बाली में G20 की जो बैठक है वा शुरू हुई है जिसमें की महामारी कोस आधिकारिक तौर पर शुरू किया है इस बैठक में और यह जो महामारी कोस आधिकारिक तौर पर जो सुरू किया गया है जी ट्वंटी के संयुक्त बीत और स्वास्त मंत्रियों की बैठक में सुभारम किया गया है अगला है पाकिस्तान बंगला देश को G7 ग्लोबल सिल्ड जलवायू बित पूशन प्राप् प्राइव आपदाओं से पिडित देशों को धन प्रदान करने के लिए जो है G7 ग्लोबल सिल्ड के तरफ से इसको फाइनेंशियल सपोर्ट मिल रहा है और यह जो घोसना किया गया है COP 27 सिखर समेला मिश्र में आयोजित किया गया था इसमें यह घोसना किया गया है कि तीनो देशों को जैसे पाकिस्तान घान और बंगला देश को जो है फाइनेंशियल सपोर्ट किया जाएगा अगला जो है तीमोर लेश्ते को एक ग्रहमे देश के रूप में स्वविकार करने पर सम्मित सम्हाती हुआ है आसियान देशों के समूह में तो अभी टोटल जो आसियान देश हो जाएंगे वा आसियान देश के जो सदस से हो जाएंगे वा एक ग्यारा सदस से भी हो जाएंगे जिसमें की एक ग्यारा हमा जो सदस होगा वा तीमोर लेश्ते अगला जो है जी ट्वन्टी सिखर सम्मिलन जो है वा इंडोनेशिया के बाली सहर में शुरू हुआ है जिसमें की भारत के तरफ से प्रधान मंतरी नरेंद्र मोधी भाग ले रहे हैं इसमें कुछ देश विदेश के नेताओं भी भाग ले रहे हैं जैसे की अमेरिकी राष्टपती जो विडेन, चीरी राष्टपती सी जिंग्पिंग, इंग्लैंड के प्रधान मंत्री भी इसमें भाग ले रहे हैं। इस से जो रिलेटेड दुनिया में हर देश का वरिदी दर कम होता जा रहा है। तो वैस्विक अस्तर पर आर्थिक सुधार लाना बहुत जरूरी है। महोत्सों में सत्य जीत रे लाइफ टाइम अचीवमेंट आवार्ड से सम्मानित किया जाएगा। तो स्पेनिस फिल्म निर्देशक हैं कारलोस सौरा इनको जो है सत्य जीत रे लाइफ टाइम अचीवमेंट आवार्ड से सम्मानित किया जाएगा। भारतिय अंतराष्ट्रिय फिल्म महोत्सों में जो की गुवा में और गिनाई किया जा रहा है। और यह जो पुरसकार की घोसना की जाती है वा युवा मामले और खेल मंतराले के द्वारा किया जाता है। इनको मेजर ध्यांचन खेल रतन पुरसकार दिया जाएगा। इनको स्लोवानिया देश की पहली महिला राष्पतिया चुनी गई है अगला हम लोग देखेंगे अब भ्यास से रिलेटर जो नियूज है इसके बारे में अगला जो है अखिल भारतिये तटिये रक्षा भ्यास है सी विजिल 2022 या जो है पैन इंडिया यानि पूरे इंडिया म जिसमे की समुद्री सुरक्षा बढ़ाने की दिशा में जो है विविन उपायों को मान्य किया जा सके अगला है कुछ जो महत्पुन जो दिन मनाये गए हैं इसके बारे में हम लोग देखेंगे तो पहला है जन जातिये गौरव दिवस या जो 15 नवंबर को मनाया जाएगा और आदिवासी नेता थे विरसा मुंडा इनके जन दिवस के अफसर पर जो है 15 नवंबर को जन जातिये गौरव दिवस या आदिवासी गौरव दिवस के रूप में मनाया जाएगा अगला है आंध्र प्रदेश जो हैगा पच्पनमा राष्ट्रिये पुस्तकाले सप्ता म अगला हम लोग देखते हैं खेल कुद से रिलेटेर जो नियूज है इसके बारे में तो अंडर 19 जो है पुरुस T20 विस्व कब जो है 2024 और महिला T20 विस्व कब द्वार 2024 दोनों की मेजवानी जो है वा स्रिलंका करेगा 2024 में जो है अंडर 19 का पुरुस T20 विस्व कब और महिला T20 विस्व कब दोनों जो होगा वा स्रिलंका में होगा और 2026 का जो है अंडर 19 पुरुस और महिला विस्व कब जो होगा वा जिमबामबे जिमबाबे और या नामीबिया में आउजित किया जाएगा अगला जो है केनिया के धावक है रेंजू इस पर पांच साल का डोपिंग प्रतिबंद लगाया गया है और इनको मेथा इस्टोरेन एक निशीध परदार्थ है जिसको उपयोग के लिए जो है इनको प्रतिबंद कर दिया गया है अगला जो है ICC की सबसे मुल्यवान टीम जो बनाया गया है उसमें भारत के तरफ से दो खिलाडी है एक है विराट पोहली और दूसरे है सुर्य कुमार यादव इन दोनों खिलाडीयों को जगह मिला है ICC का सबसे मुल्यवान टीम के लिए सबसे मुल्यवान टीम जो बनाया ह है ICC का उसमें दो भारत के तरफ से दो खिलाडी सामिन है एक है विराट पोहली दूसरे है सुर्य कुमार यादव या करेंट अफेर्स था 16 नवंबर का लास्ट में हम लोग कोश्चन देते हैं तो आज का कोश्चन है 1857 के विद्रोह के दोरान निमलिखित में से कौन भारत के गवर्नर जेनरल थे इसका ओप्षन है लॉड कैनिंग बी है लॉड एलगिन सी है लॉड डलहोजी डी है लॉड एलवोरो तो इसका जो सही उत्तर होगा आप कमेंट सेक्षन में लिख कर बताएं सो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद अगर आपको यह वीडियो झाल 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 झाल